यह है यह मारा जाकु टेंपल तो फिर करते हैं बाबा के दक्षिन मुवी देखने आना इनके मुवी देखने आना भाई कल रेलीज हो रही है मेरी रावना भाई साब अच्छा के लिए गाइस कैसे वाप सब तो गाइस आप देख रहे हो वेधी ब्लोक्स और मैं हूँ आपका होश्ट है अटीस वेधी तो गाइस वाई सुबह उच्छुकिया आज आई अटीस दिसमबर और आप देख सकते हो बहते नजारों रखा है और वेधी ब्लोक्स का डिरेक्टर मजा नहीं आ रहा है निव येर के फिलम आएगी देखते हैं कब आएगी जूठ बोलो बार बार जूठ बोलो बड़िया लग रहा वाई शांती है ठंडी मीन लग रही को बारा बजे घूम रहे थे डिरेक्टर साब के साथ पूरी टीम निकल गी है और इन बाइक आज शूटिंग पर आखरी दिन है तो आई मिस्यू भ्या आप मिस्यू हम आपको मेरी डारेक्टर साब को देखो कैसे बन नक्ते हैं मुवी देखने आना इनके मुवी देखने करना भीड़ो और यहां कर दोजार तेइस में दोजार तेइस कल चालो जाएगा एक साल बाद आएगी पूरे साल एंगे थोड़ा सा इसको देख लो भाई उप लड़की से प्यार करता है यह टेटू से सच्चा प्यार है तोड़ा कि प्यार है यह सेलपीज ने से खाना प और जो उपर परांठा साथ रुपे का है वो नीचे तीस का है जो मैं की पचास किया वो चालिस किया है इतना सुकून यह यहां की लोकल मार्किट जिसे रेडी मार्किट बोलते हैं और यहां की मतलब हिमाचल की जो हल्दी बगर है उसकी समेल आपको अलग से या जाएगी बाई को भी चोड़ देंगे और फिर यहां से हमें कूफरी निकलना है तो देखते हैं बस मिलती है नी पुराने बस स्टेंड पे पूछी तो दो जार रुपे मांग रहा था बोला बरफ में चले की गाड़ी बरफ गिर वे ना वाकल बरफ गिर गी थी तो फिर देखते हैं बाई यहां से मिलती है या नी बाई अपना कुफरी की बस लगने में टाइम है तो अपना इस साइड तो यह अपने बाशा राम राम अंकले राम राम जे अपना बती जया नाम यह अपना च्छा होगा दुनिया अब है एक तूई तो तेरे चाचा की जान है बाई करीबन ने गंटा वेट करने के बाद बस मिली है जोकी निकलने वाली है और यार आये थे और बस निकल गी थी और इसके बाद एक गंटा वेट करना पड़ रहा है आप सिधा लकडवजार भी जा सकते हो वहां से भस मिल सकती आपको वही हम कुफरी जा रहे थे लेकिन ट्रैफिक अपना जाद है देख लो लाइन हील तक निली तो हम उतर गए हैं अपना वापीश जा रहे हैं लकडवजार से आरा था 15 किलो मेटर था कूफरी शिमला से लेकिन अभी तक 10 किलो मेटर बाकी है और हमने एक गंटा बस में भिता गिया है करेंबन 500 मेटर चले हैं और नजारा देखो आप मन मोहित द्रिश है बोलीवुड वालों वहां से शूटिंग करो तुम जंप लगा के तब हीट होएंगी तुमारे फिल्मे वरना फ्लो पी जाएंगी यह रिमिक्स बना बना के तो अरे बाब रे यह तो दोती खोल रहा है यह बाई लकडवजार पहले माता के दिर्शन करो जैमातादी जैमातादी रही हमको लिफ्ट मिल गई थी फिर बस वाले ने लकडवजार छोड़ दिया अब यहां से अपना पैदल पैदल चड़ाई करनी है अब जा रहे हैं जाकु टेंपल रोपे से देखते फिर वहां के क्या टिकट है मिलता है निकुछ अ बाई जाके हैं एस्टेश योगीन की पैदल जाने में कैसा अनुभवरा आशर आपका अपका करेज जाना मुह में आ चुका था आत्मा हातों में आ जाएगा आ जाएगा वीडियो के लिए कुछ भी आ सकता है मैं पैसे के लिए कुछ भी कर सकता हूं तो टिकेट तो मिलग अब बचन देख लें पुतला बना रखा है राम बाई साब राम राम जी राम राम जी अग्राइब रोफ़े से तो उतर चुके हैं और बाई मजा आ गया बहुत ज्यादा उपर है और बिलकुल ही मंदीर के पास उता रहे हैं म्यूजिक भी बज रहा है ये जे मारा जाकू टेंपल तो फिर करते हैं बाबा के दर्शन और संगीत हो रहा है मंदरी के दर्शन कर लियोंगे आपने भी मैंने भी बहुत बड़ी दर्शन होए है मतलब पुरा टाइम लेके दर्शन किये मैंने और बहुत अच्छा लग रहा है इतना सुकून और अब दिखाता हूं जय श्री अन्मान जी की मूर्ती के बारे में है श्रीमान जी की मूर्ती एकसो आठ फूट उची मूर्ति गानावरन प्रेम कुमार धूमल माननिया मुख्य मंतरी माचल प्रदेश के कर कमलो दुआरा हुआ हन्मान बाबा भाई आप सब पर अपना आश्रिवाद रखें जय श्रीबालाजी महाराच जय श्रीबालाजी की जय लंगूर बंदर राफ़ लंगूर बंदर मस्थी कर ले है उनके पास नहीं चाना चाइस है फोन ले लेते हैंuba, देखो देखो मस्थी कर रहे हैं। वह वगा दिया, वगा दिया तो भाई दर्शेन करके और डांस किया बाबा के भजनों का गुनगान किया अपने भी देखा होगा भाई जागरन था किसी जीजगा और यह रहे अन्मान जे हमारे तो फिर मिलते हैं आपको आगे और देखने फिर कैसे रहेगा हमारी जर्णी पैदल जा रहा हूँ, मैं आते टाइम तो रोपे से आए थे आप पैदल जा रहा हूँ, अपना जैसे जैसे आप पैदल जलने हा रास्ता है यह अपना शीशे का या प्लास्टिक का है शायद तो वह बना रखा है ताकि आप धूप से और बारिश से बच सको और अपनी यात्रा को अच्छी तरीके से पूरी करके भाबागे दर्शन कर से को तो अच्छी पैला बाई ये अच्छी चीजे आए अच्छा लगता है ये बाई कावड की गाड़ी यहां कैसे आगई चडा निजार रहा इससे फट्पट कर रहे है कावड लेने जाही हो भाई तो यहां कहां गया शुम्ला बे शड़े पांच क पे तो पेंटी हो रहा है अभी तो और शीशे तो अभी प्लास्टिक या शीशे जो भी है वो वो तो लगने अभी पूरे बाकी है इनका पेंटी नहीं कंप्लीट हुआ तो मलब कारिया प्रगर्ती पर अभी अभाई हैं दर्शन करके और वापिस स्माल रोड पे आ गया है औ और यह रहे चर्च जिसस और भाई अपना जाकू टेंपल में अपना जाओ तो प्रोपे से जाओ दो सो पैंसे ट्रूबे की टिकेट है और आते टाइम पाई दला सकते हो आप 15-20 मिनट में आ जाओगे वापिस और वहाँ पर बस आपको एक चीजी का ध्यान रखना है लेक जो बंदर है वह कुछ नहीं कहते हैं लब ओडर आती हैं सिर्फ ठीक है समरिया लेकिन कहते कुछ नहीं है तो फिर आप करते हैं भाई अपना व्लोग को एंड क्योंकि फिर आपको मिलते हैं शाम को न्यू येर पार्टी में तो तब तक अपना भाई स्पोर्ट मनाये रख के लिए नमस्काराम्त सिकाल जाय शंक्रभवान जाय शंक्रभवान जाय शाम बाबा खर चल्ब करो मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो वीडियू ।ी नहीं सेfeed हो जल्दी चल्ख करते हैं जल्दी रतिए गंट outreach